स्वागत है आप सबका। आप देख रहे हैं England versus South Africa second ODI match preview जो खेला जाएगा Old Trafford Manchester पे। मैच टाइमिंग शाम के साढ़े पाँच बजे। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लो। Link of the Telegram channel description plus comment section के अंदर आपको सबसे टॉप पे पिन करके दे दूंगा। तो अब यहाँ पे pitch report के बारे में बात कर लेते हैं। ये सेम वेन्यू है जहाँ पे पाँच दिन पहले सत्रह जुलाई को इंग्लैंड वर्सेस इंडिया के बीच में थर्ड ओडीआई मैच खेला गया था। तो अपन ने उस मैच के अंदर क्या देखा था, क्या सीखा था, आपको यहाँ पे स्टैट्स के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा। और आपको ध्यान देना है जो पिच रहेगी वो दोस्तों मेरे हिसाब से न्यू रहनी चाहिए, फ्रेश रहनी चाहिए, तो यहाँ पे बैटर्स और बॉलर्स को दोनों को बराबर की मदद मिलेगी। लेकिन जो विकेट है दोस्तों Old Trafford Manchester का, ये ट्रेडिशनली थोड़ा सा स्लो विकेट है। इसका मतलब क्या हुआ, धीमी पिच दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी रहती है। मैं आपको कुछ फोटोज दिखाना चाहता हूँ जिससे आपको प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगी। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे मेरे को इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का जब यहाँ पे थर्ड ओडीआई मैच हुआ था ना, तब फोटो नहीं मिली। मैंने दोस्तों कोशिश भी करी थी पिच की फोटो ढूंढने की। तब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ, दस दिन पहले विटालिटी टी ट्वेंटी ब्लास्ट के मैचेस हुए थे, तब के दोस्तों पिच की फोटो आप देख सकते हो। यहाँ पे पिच को ऐसी दोस्तों पिच दिखती है। इस पिच के ऊपर ज़्यादा ग्रास मौजूद नहीं होती, थोड़ी सी ड्राई विकेट रहती है, स्पिनर्स को यहाँ पे मदद मिल सकती है। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और जो कटर बॉलर्स रहेंगे ना, जो गति में मिश्रण करते हैं, वेरिएशन करते हैं, उनको यहाँ पे मदद मिलती है। बाउंड्री डायमेंशन की बात करते हैं। सामने की बाउंड्री यहाँ पे सत्तर मीटर है, जो स्क्वायर बाउंड्री है, एक तरफ पैंसठ है सिक्सटी फाइव और दूसरी तरफ सतहत्तर है सेवेंटी सेवन। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। तो एक तरफ छोटा मैदान रहता है, एक तरफ बड़ा मैदान रहता है, ये चीज़ आपको पता रहनी चाहिए। स्टेडियम का भी देखना है, ऐसा दोस्तों स्टेडियम दिखता है, ये बहुत ही खूबसूरत स्टेडियम है, बहुत ही प्यारा स्टेडियम है। ठीक है, ये फोटो देख सकते हो, स्टेडियम इसके लिए पॉपुलर है। ये कांच की डिजाइन रहती है ना, इसको एमिरेट्स ने स्पॉन्सर किया हुआ है। ठीक है, बहुत बढ़िया स्टेडियम है यार। ये देखो आप, ऐसा स्टेडियम है। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चालू है इस एरिया में, आपको दिख रहा रहेगा, जूम करके दिखाऊं, ये देखो कंस्ट्रक्शन। लास्ट टाइम पंत वगैरह ने यहाँ पे छक्के चौके मारे थे, बॉल इसको चीर के ही निकल गई थी सीधा। बहुत तगड़ा मैच था यार उस टाइम भी। तो बहुत बढ़िया मैदान है। इतनी दोस्तों क्राउड आई थी लास्ट मैच में, मेरे को लगता नहीं इस मैच में इतनी क्राउड आएगी। इंडिया तो खेल नहीं रही इस मैच में। ठीक है, तो बढ़िया मैच है, मजा आएगा इस मैच में भी यार, ऐसी बात नहीं है। अब देखो इस मैच के ऊपर इंग्लैंड ने सात मैच खेले हैं, चार मैच जीते हैं, तीन मैच हारे हैं। साउथ अफ्रीका की बात करते हैं, एक मैच खेली, एक मैच जीती है यहाँ पे। अब देखो इस मैच के ऊपर जो टीम बैट फर्स्ट करी है एक मैच जीती है, जो टीम चेस करी है दो मैच जीती है और एक मैच यहाँ पे टाई हुआ है। तो आप कह सकते हो लास्ट चार मैच का पूरा मैंने लेखा जोखा आपको बता दिया है। चेसिंग ज़्यादातर यहाँ पे टीम जीती है। औसतन स्कोर 242 300 आपको बनता हो देखिएगा। आप देखो लास्ट चार मैच में पे क्या हुआ है, पेसर्स ने चौंतीस विकेट निकाला है, पहली पारी में उन्नीस है, दूसरी पारी के अंदर पंद्रह है। राइट आर्म पेसर का अट्ठाईस विकेट है, लेफ्ट आर्म पेसर का छह विकेट है।
स्पिनर्स की बात करते हैं तो स्पिनर्स ने यहाँ पे लास्ट चार मैच के अंदर 25 विकेट निकाले हैं। पहली बारी में तेरह है, दूसरी बारी के अंदर बारह है। ऑफ स्पिनर्स के आठ विकेट है, लेग स्पिनर्स का यहाँ पे ग्यारह विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के छह विकेट। आप टोटल करो पहली पारी के अंदर कितने विकेट कुल मिला के गिरे हैं। पहली पारी के अंदर तेज गेंदबाज ने स्पिनर ने कुल मिला के बत्तीस विकेट निकाले हैं, दूसरी पारी के अंदर सत्ताईस विकेट निकाले हैं, दोनों ने मिला के पेसर और स्पिनर ने। तो आप समझ सकते हो पहली पारी में हल्का सा एज रहता है विकेट्स निकालने का, वहाँ पे आप हिटिंग करने जाते हो। ऐसा नहीं दूसरी बारी में भी गिरता है, जब आप टारगेट चेस करते हो ना तो आप पे मेंटली प्रेशर भी रहता है। तो ट्रिकी सिचुएशन रहेगी कि बॉल फर्स्ट वालों को लेना है चाहे बॉल सेकंड वालों को लेना है। यही कहूँगा बॉल सेकंड में स्पिनर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, कटर बॉलर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, बॉल फर्स्ट में आप रेगुलर डेथ ओवर वाले बॉलर्स को लेके जा सकते हो, ठीक है। अब देखो जो लास्ट मैच खेला गया था सत्रह जुलाई को, मैच था इंडिया बनाम इंग्लैंड, ऐतिहासिक दोस्तों मैच था, सीरीज भारत जीती थी वहां पर। ऋषभ पंत द मैन, तो ग्यारह विकेट पेसर का था, चार विकेट वहां पे स्पिनर का था। क्लाउडी वेदर फोकस्ड है, यहाँ पे तो शावर्स लिखा हुआ है यार, जब मैं देख रहा था Old Trafford पे शावर्स मतलब हल्की हल्की बारिश आ सकती है। यहाँ पे दो बजे मैच स्टार्ट होगा, ओवरकास्ट कंडीशंस, लाइट रेन हो सकती है। तो देखते हैं क्या होता है इस मैच के अंदर। वीडियो को लाइक करके स्टार्ट करना है। Ben Stokes to retire from ODI, retirement ले चुके हैं भाई साहब अपना, ये ब्रेक लेना चाहिए था मेरे हिसाब से। और यहाँ पर रेहान अहमद करके एक लेग स्पिनर है, ठीक है, लीचेस्टर का गेंदबाज है वो, इंग्लैंड अंडर नाइनटीन का प्लेयर रह चुका है, मात्र सत्रह अठारह साल का लड़का है यार वो। आ, वो एक दो दिन पहले इंग्लैंड के स्क्वाड के साथ Old Trafford Manchester पे दिखा था, वो भी खेल सकता है। पर मैं चाहता दोस्तों बैनी होवल खेले, तो उनको बुलाना चाहिए, लेकिन भाई साहब वो तो Old Trafford में है ही नहीं, तो कहाँ से खेलेंगे। साउथ अफ्रीका की बात करते हैं, रबड़ा रेस्टेड है, अभी भी साउथ अफ्रीका में ही है वो। दोनों टीम्स ने आपस में लास्ट छः मैचेस में क्या करा है तो आप देखो 2022 लेके 2017 तक छह मैच हुए हैं, इंग्लैंड दो जीती है, साउथ अफ्रीका तीन जीती है। दोस्तों चिंता की बात है, इंग्लैंड एक ऐसी टीम है जो अपने नेचुरल गेम के लिए जानी जाती है, अटैकिंग गेम के लिए, और मैचेस जीतती है, लेकिन इस साल पता नहीं क्या हो गया इनको। इयन मॉर्गन ने कप्तानी छोड़ी है सबसे। बात करेंगे इंग्लैंड की, जेसन रॉय यहाँ पे ओपनिंग करेंगे। इनका कल बर्थडे था इक्कीस जू, जुलाई को, इक्कीस जुलाई को उनका बर्थडे था, ठीक है, ये आपको पता रहना चाहिए। जब प्लेयर का बर्थडे होता है ना तो भाई अलग ही कॉन्फिडेंस में होता है player. Jonny Bairstow, Joe Root, Harry Brook आ सकते हैं वन टू डाउन इस मैच में। Jos Buttler, Liam Livingstone, Moeen Ali, Sam Curran, David Willey, Adil Rashid, Reece Topley आपको खेलते हुए दिखेंगे। होम ग्राउंड तीन प्लेयर्स का है, दो प्लेयर तो जॉस बटलर, लियम लिविंगस्टन है, Old Trafford Manchester, लंकेशर के लिए खेलता है। फिलिप सॉल्ट भी आजकल लंकेशर के लिए खेलने लग गए हैं, पहले ससेक्स के लिए खेलते थे। तीन प्लेयर्स को होम ग्राउंड है। चलते हैं साउथ अफ्रीका की तरफ। क्विंटन डिकॉक ओपन करेंगे आनेमान मलन के साथ, वन डाउन रेसिवेंडर डुसेन है, two down Aiden Markram, David Miller, Heinrich Klaasen, Phehlukwayo injured थे, अभी डाउटफुल है। ड्वेन प्रीटोरियस खेलेंगे अगर ये नहीं खेलेंगे, सीधी बात है। केशव महाराजा कप्तान साहब, तबरेज शम्सी, एंड के एंगड़ी आपको खेलते हुए दिखेंगे। चलते हैं दोस्तों प्रैक्टिस मैच की तरफ। मैंने आपको फर्स्ट ओडीआई में भी बताया था प्रैक्टिस मैच में कौन छाया था। ये डूसेन भाई साहब पहले प्रैक्टिस मैच में चार करा, दूसरे मैच के अंदर इकसठ करा था बावन गेंद के अंदर। आने मलन का शतक आया था, सोलह करा था। फिर यहाँ पे रिजा ने छत्तीस अठारह करा। एडन मार्करम हर मैच में स्टार्ट लिए, इकतीस उन्नीस करा प्रैक्टिस मैच में। किलर मिलर का स्ट्रोम आया था। क्लासेन दोस्तों फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग पिक है। लास्ट मैच के अंदर टॉप ऑर्डर चल गया था साउथ अफ्रीका का। अगर बाई चांस इस मैच में टॉप ऑर्डर नहीं चला ना, Klaasen will be the key. Key मतलब समझते हो दोस्तों, वो अपना रोल करके जाएगा।
ठीक है। फिलवाकियो रिस्की है, थोड़े से इंजर इंजर्ड है। केशव महाराजा क्वालिटी स्पिनर है, ग्रैंड लीग पिक बनता है, ये ट्रैक थोड़ा स्लो रहेगा। एंगडी कटर्स अपना वेरिएशन यूज़ कर सकता है। एनरिच नोकिया पे दोस्तों रिस्की रहेगा यहाँ पर, क्यों? क्योंकि यहाँ पर पेस नहीं है विकेट के अंदर, डरम में पेस था, मेरे को लगता नहीं Old Trafford में इतनी गति रहेगी, लेकिन आप ट्राई कर सकते हो यार, खुद खुद का पॉइंट ऑफ व्यू है। शमशी भी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं इस मैच में, स्पिनर है। हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं तो देखो जब जसन रॉय खेलता है साउथ अफ्रीका के खिलाफ ओडीआई में तेरह मैच खेले हैं, बाईस की औसत है और टू फिफ्टी नाइन रन है। बैट फर्स्ट के अंदर नौ मैच में एक सौ इक्यासी रन है, बीस की औसत है। चेस के ऊपर इनका तीन मैच में सेवेंटी एट रन, छब्बीस की औसत है। अच्छे खासे प्लेयर है जसन रॉय। अब आएंगे यहाँ पे जॉनी जॉनी यस पापा, सात मैच में दो सौ पाँच रन है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, चौंतीस की औसत है। बैट फर्स्ट है twenty nine fifty one zero nineteen, chase के ऊपर फोर्टी थ्री सिक्सटी थ्री है। Joe Root the player of high temperament, चौदह मैच बावन की औसत है, छः सौ अस्सी रन है। लास्ट मैच में भी अच्छी पारी खेल के गए थे, मैच नहीं जीता पाए। नौ match four fifty nine run, fifty one की औसत है बैट फर्स्ट में। चेस के ऊपर पचपन की औसत है, चार मैच में दो सौ इक्कीस रन है। Harry Brook head to head नहीं खेला, इन्होंने ओडीडी के अंदर पंद्रह मैच खेला है, थ्री फोर्टी थ्री रन, इकतीस की औसत है। जॉस द बॉस आएंगे, बारह मैच बत्तीस की औसत है, साउथ अफ्रीका के खिलाफ अच्छा करते हैं, दो सौ साठ रन है। बैट फर्स्ट आठ मैच में दो सौ रन है, चेस के ऊपर दो मैच में साठ रन, साठ की औसत है। मोइन अली दस मैच बारह विकेट है, one ninety two run with the bat है। बॉल फर्स्ट तीन मैच में दो विकेट है, बॉल सेकंड सात मैचों में नौ विकेट है, दो मैच के अंदर विकेट लेस गए। Moeen Ali with the bat दोस्तों मुझे लगता नहीं सीरीज के अंदर परफॉर्मेंस दे पाएंगे, क्योंकि सामने शमशी रहेंगे और वहाँ पे रहेंगे दोस्तों एंगिडी नोकिया जैसे गेंदबाज। लियम लिविंगस्टन की बात करते हैं, इनका हेड टू हेड के अंदर दो विकेट है जो लास्ट मैच में निकाला था। एक ही ओवर के अंदर एडन मार्करम और रेसी वन डुसिन का आउट करा था, दस रन विद द बैट बनाए थे। एंगिडी की बॉल पे चौपन हो गए थे। डेविड विल्ली का चार मैच में एक, एक विकेट है against South Africa, forty four run with the bat. Sam Curran zero wicket ball first, zero wicket ball second, एक विकेट बॉल फर्स्ट प्लस अठारह रन की पारी आई थी। Adil Rashid can be the man to watch out, दस ओवर इसने डाले थे, दो ही गेंदबाजों ने लास्ट मैच में दस ओवर डाले थे, एक तो आदिल राशिद थे, एक सैम करन थे। बॉल फर्स्ट चार मैच में चार विकेट, बॉल सेकंड सात मैचों में सात विकेट है, चार मैच के अंदर विकेट लग गए। टोपली बाबा खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट है, पांच मैच में दस विकेट है, बॉल फर्स्ट एक मैच में चार, बॉल सेकंड चार मैचों में छह विकेट है, एक मैच के अंदर विकेट लग गए। Starting over Willey, Topley, Sam Curran, death के अंदर टोपली, विल्ली, बेन स्टोक्स तो यार है ही नहीं, इनको यार हटाना पड़ेगा। लास्ट मैच में बेन स्टोक्स लिखा था, डेथ में आया भी था भाई साहब वो, ठीक है, बहुत अपना लक था, बेन स्टोक्स गेंदबाजी करने आ गए थे यार, ऐसा नहीं है कि अपनी वजह से हुआ ये हुआ, ऐसा नहीं, लक था अपना। चलते हैं दोस्तों यहाँ पे किसकी तरफ, साउथ अफ्रीका की तरफ। क्विंटन डिकॉक ने तेरह मैच खेले हैं अगेंस्ट इंग्लैंड ओडीआई के अंदर, three seven three thirty seven run, क्या ही परफॉर्मेंस है, साठ के ऊपर औसत है। बैट फर्स्ट चार मैच में एक सौ इक्कीस रन, तीस की औसत है। चेस के ऊपर नौ मैच में छः सौ सोलह रन, सतहत्तर की औसत है। हनेमाल मलन का फिफ्टी सेवन है बैट फर्स्ट, अगेंस्ट इंग्लैंड और अच्छे खिलाड़ी हैं। ओडीआई के अंदर मात्र सत्रह मैच खेले फिफ्टी नाइन की औसत और आठ सौ रन है। यार ये प्लेयर ना बहुत ऊंचाई को छू रहा है स्टार्टिंग से। बोलते हैं ना अपन कुछ प्लेयर्स ऐसे होते हैं जो स्टार्ट ही ऐसा करते हैं, पाँचवें गियर में सीधी गाड़ी लगा के। ये डुसेन भी ऐसा प्लेयर है, ये अपना आनेमाल मलन भी ऐसा ही प्लेयर है। फिर एडन मार्करम ये गेंदबाजी करेंगे, अपने लास्ट टाइम चर्चा भी करी थी, गेंदबाजी कर सकते हैं और करी भी थी इन्होंने, और दो विकेट निकाले क्रूशियल विकेट थे, एक तो बेन स्टोक्स का आउट करा, एक जॉनी बैरिस्टो। दोनों भाई साहब ऐसे प्लेयर्स हैं जो अकेले दम पे पूरा मैच जिता सकते हैं। एडन मार्करम ग्यारह रन चेस के ऊपर, सतहत्तर रन बैट फर्स्ट प्लस दो विकेट था। स्टार्टिंग में स्ट्रगल करे थे Aiden Markram with the bat, फिर बाद में बॉल को अच्छे से टाइम करने लग गए बीच के अंदर। आपका भी करियर में ऐसा फेस आता ही होगा कि आप कभी कभी दोस्तों किसी चीज़ के अंदर कंफर्टेबल फील नहीं करते, अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाना पसंद नहीं करते, लेकिन जब बाहर जाते हैं तो आपको पता चलता है दोस्तों यही रियल लाइफ है। तो वैसा दोस्तों लाइफ में होता है एडन मार्करम के साथ भी। रेसिडेंट डुसेन पाँच में से दो सौ सत्ताईस रन, पिचहत्तर की औसत है, बैट फर्स्ट पाँच, एक सौ चौंतीस, छः स्कोर पचास, अड़तीस नाबाद, हाई क्लास प्लेयर। किलर मिलर का आठ मैच के अंदर दो सौ इकतीस रन, दो सौ इकतीस की औसत है, बहुत बड़ी बात होती है दो सौ के ऊपर औसत रखना। बैट फर्स्ट छप्पन नाबाद, sixty nine not out, twenty four not out. Grand league pick है फिर से ये, चेस के ऊपर ग्यारह इकहत्तर नाबाद। क्लासिन का बारह रन है bat first head to head के अंदर। फिलवाक्यो का सात मैच में पाँच विकेट, मारा जाएगा तीन मैच के अंदर पाँच विकेट है। एनरिच नोकिया का चार विकेट है, बॉल सेकंड। एंगडे का चार मैच में सात विकेट है, बॉल फर्स्ट तीन मैच में चार, बॉल सेकंड का एक मैच में तीन विकेट है। इसको दोस्तों करेक्ट करना पड़ेगा ऐसा लग रहा है मेरे को, जस्ट मिनट। बॉल सेकंड के इनका पाँच मैच में आठ विकेट होना चाहिए और बॉल सेकंड में होना चाहिए दो मैच में चार विकेट, क्योंकि लास्ट मैच में एक विकेट भी तो निकाला था, वो अपडेट नहीं किया था मैंने, कोई दिक्कत नहीं यार, चलता है। शमशी अभी अपडेट कर दिया, पाँच मैच में आठ विकेट है एंगेडी का अगेंस्ट इंग्लैंड। शमशी का तीन मैचेस के अंदर छः विकेट है अगेंस्ट इंग्लैंड, ठीक है। चलते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग ओवर एनरिच नॉकिया एंगेडी, डेथ के अंदर एंगेडी नॉकिया फिलवाक्यो खेलते हैं तो वो, वरना वहाँ पे आएंगे प्रिटोरियस। बात करेंगे वेन्यू स्टार्ट्स की, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो आप Old Trafford Manchester पे मैच हुआ है, मैदान का नाम है। जसन रॉय ने छह मैच खेले, एक सौ तैंतीस रन है, उन्नीस की औसत है। लास्ट मैच में फोर्टी वन करा था, अच्छा स्टार्ट लिया था उन्होंने। Bat first sixty three, four twenty one, zero forty one, chase के ऊपर एक तीन है। जॉनी बैरिस्टो बहुत अच्छा करते हैं, लास्ट मैच में डक पे आउट हो गया, बस दिक्कत वो थी, तभी भी इनकी पचास के ऊपर औसत है, नौ मैचेस में चार सौ पच्चीस रन है। बैट फर्स्ट सत्रह दस नब्बे एक सौ बारह जीरो जीरो, चेस के ऊपर शतक है, नाबाद बारह चौरासी है। ओडीडी के अंदर अठारह है बैट फर्स्ट। जो रूट यहाँ पे खेले हैं आठ मैच वन एटी सिक्स रन है, तेईस की औसत है। Bat first eighty eight thirty nine, last time Siraj ने आउट करा था जीरो पे इनको, और चेस के ऊपर तीन fifty four one one. Jos the boss now match two fifty nine run, इनका होम ग्राउंड है, फोर्टी फाइव की औसत है। लास्ट टाइम भी स्टार्ट करके गए थे इंडिया के खिलाफ थर्ड ओडीआई में इसी वेन्यू के ऊपर। Bat first two eight three sixty, chase के ऊपर पिचहत्तर एक सौ दस नाबाद एक। ओडीडी के अंदर नाइन्टी वन करा है बैट फर्स्ट करते हुए लंकेशायर की तरफ से।
लियम लिविंगस्टन ने सत्ताईस करा था लास्ट टाइम बैट फर्स्ट करते हुए प्लस जीरो विकेट निकाला था। और हार्दिक पांड्या पे आउट हुए थे जितना मुझे याद आता है मोस्टली, ठीक है। ओडीडी के अंदर देखो दो विकेट है, एक wicket seventy nine run, तैंतीस रन, अठारह रन, पंद्रह रन, थर्टी नाइन रन, दो विकेट, तीन विकेट, छः रन, इक्कीस रन है। मोइन अली सात मैच में आठ विकेट है और ninety three run with the bat है। बैट फर्स्ट एक पाँच इकतीस नाबाद चौंतीस, इसके ऊपर सोलह छः। बॉल फर्स्ट तीन मैच में पाँच विकेट है, बॉल सेकंड चार मैचों में तीन विकेट है। ओडीडी के अंदर एक विकेट प्लस पाँच रन था। विल्ली का यहाँ पे इंटरनेशनली तीन मैचेस में दो विकेट है। ओडीडी के अंदर देखो एक सौ चौ एक सौ इकतीस रन प्लस चार विकेट है, तीन विकेट प्लस इक्कीस रन है। सैम करन यहाँ पे अच्छा करें, दो विकेट तीन विकेट है, इंटरनेशनली अच्छा करते हैं यहाँ पे। और आदिल राशिद का ओडीडी के अंदर तगड़ा ही परफॉर्मेंस है, जितना दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो। तीन विकेट बॉल सेकंड, दो विकेट बॉल सेकंड, दो विकेट बॉल सेकंड। मैंने पसंद है इनको, क्यों? ये भाई साहब लैंकेशायर का होम ग्राउंड है, Old Trafford Manchester, तो यहाँ पे टर्न होता है बॉल। ग्रेग ओवरटन का एक wicket ball second, Reece Topley का जीरो विकेट बॉल सेकंड, तीन विकेट बॉल सेकंड है। कार्ड्स का एक विकेट है बॉल सेकंड। साउथ अफ्रीका की बात करते हैं तो क्विंटन डिकॉक का 52 बैट फर्स्ट, एडन मार्करम का चौंतीस बैट फर्स्ट, रासी वैन ने फिर से 95 बैट फर्स्ट करा था यहाँ पे। फिलवैको का दो विकेट बॉल सेकंड था, शमशी का जीरो विकेट बॉल सेकंड था, प्रिटोरियस का दो विकेट बॉल सेकंड था, मेडन ओवर डाला था दो, रबाडा का तीन विकेट था वहाँ पे, ठीक है। पिक्स की बात करते हैं भाई साहब, Exchange22 को पिक्स क्या रहने वाले हैं यहाँ पर, तो आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे क्विंटन डिकॉक, बाई के अंदर एडन मार्करम है, यहाँ पे दोस्तों मेरे पास सैम करन, आदिल राशिद है, ठीक है। अब आप कहोगे ये बाई का मतलब क्या होता है, सेल का मतलब क्या होता है। बाई का मतलब ये हो गया अगर आप किसी प्लेयर को लगता हो अच्छा करेगा तो आप उसको बाई करो, अगर आपको लगता हो प्लेयर खराब परफॉर्मेंस देगा उसको सेल करो। अब आपको प्रॉफिट कैसे होगा, सिंपल सा लॉजिक आपने लगाना है कि यहाँ पर सोचो आप एडन मार्करम की रेट फिफ्टी है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर एडन मार्करम फिफ्टी के ऊपर रन बनाता है या फिर समझो इसने साठ पॉइंट दे दिया, ठीक है, साठ पॉइंट कैसे भी विद the bat या विद the ball कैसे भी पॉइंट दे दिया, साठ पॉइंट दे दिया तो अपना दस रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर आपने पचास शेयर लिए तो इंटू फिफ्टी कर लो तो आपका पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। अगर खुदा ना खास्ता ऐसा नहीं हुआ, अगर एडन मार्करम दस रन पे आउट होते हैं और गेंदबाजी में कुछ नहीं करते हैं तो क्या होगा, आपको दस पॉइंट मिलेगा, ठीक है। कैचिंग के भी पॉइंट रहते हैं, मैं आपको उस पॉइंट बता रहा हूँ। दस पॉइंट अगर एडन मार्करम लेके जाते हैं, अपन ने कितने में लिया था उसको पचास में, तो अपना लॉस होगा चालीस का, और अगर आपने दस शेयर लिए तो आपको चार सौ का लॉस हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक आ रही है, इसमें सिर्फ आपको एक प्लेयर पे फोकस करना पड़ता है। आप एक प्लेयर को भी लेके बाई कर सकते हो, एक प्लेयर को लेके सेल भी कर सकते हो। एडवांटेज यही है कि ज़्यादा दिमाग में मचमच नहीं रहती, सीधा एक प्लेयर को लो, उसके ऊपर फोकस करो, ठीक है। Refer Code P11, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैचअप्स की बात करते हैं तो जसवन रॉय का मैचअप बनता है रबाडा के सामने, लेकिन रबाडा अवेलेबल नहीं है। एंगडी के सामने 42 गेंद 58 रन, दो बार आउट हुए। केशव महाराज इनके ऊपर थ्रेट रहने वाले हैं। लास्ट टाइम अपने डिस्कस भी करा था, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने फंसते हैं, 47 गेंद 44 रन, दो बार आउट हुए हैं।
जॉनी जॉनी यस पापा का स्ट्रगल है यहाँ पे शमशी के सामने। यार जॉनी बेयरस्टो पूरा नाम है, कुछ लोग कहेंगे आप क्या बोल रहे हो। फोर्टी वन गेंद चौहत्तर रन दो बार आउट हुए शमशी के सामने। लास्ट टाइम इनको आउट करा था एडन मार्करम ने दो बॉल में जीरो रन देखे। जो रूट का मैचअप बनता है नोकिया के सामने और किसी के सामने मुझे लगता नहीं आउट होंगे ये। जॉस बटलर वर्सेस एंगिडी, तैंतीस गेंद थर्टी नाइन रन तीन बार आउट करा है। शमशी भी परेशान करते हैं, बीस गेंद सैंतीस रन, उनकी धुलाई भी करी है, ऐसा नहीं बटलर ने तगड़ा मारते हैं उनको, दो बार आउट भी हुए हैं, दोनों बार दूसरी बारी में। चलते हैं मोइन अली, बहुत सारे सी के प्लेयर्स इसके अंदर, एंगिडी प्रिटोरियस और फिर अपने मोइन अली भी सी के प्लेयर है, तो उनका आपस में चलता रहता है मैचअप। एंगिडी ने तीन बार आउट करा मोइन अली को, चौबीस गेंद के अंदर सत्ताईस रन देके। शमशी ने दो बार आउट करा पंद्रह गेंद में पंद्रह रन देके चौदह गेंद में, और दोनों बार दूसरी पारी में। बताऊँ क्या होता लास्ट मैच में, अगर आपने देखा होगा जब मोइन अली स्ट्राइक पे आए थे ना, तो उन्होंने क्या करा था, मिड विकेट और स्क्वायर लेग को खाली रखा था, और जो मिड विकेट था ना, मतलब आप समझो जो रेगुलर मिड विकेट रहता है वो खाली था, समझो पीछे यहाँ से मोइन अली ऐसे स्वीप मारते छक्का इस तरफ, तो उन्होंने इस फील्डर को यहाँ रखा था थोड़ा सा दूर, उनको ललचाया, मिड विकेट को अंदर लाए थे यहाँ पे, और यहाँ पे दोस्तों शॉट खिलवाया था उनको, और सीधा बॉल चढ़ गई ऊपर हवे में, आउट हो गए थे वहाँ पे। तो वो फिर से करेंगे, मुझे लग रहा है मिड विकेट खाली रखेंगे और इनको फंसाएंगे वहाँ पे ट्रैप के अंदर। लियम लिविंगस्टन वर्सेस शमशी, ग्यारह गेंद सात रन दो बार आउट करा। लास्ट मैच के अंदर तो एंगडी ने आउट करा था, एंगडी ने पांच गेंद में चार रन देके दो बार चलता करा इस बंदे को। Quinton de Kock versus Adil Rashid, एक सौ तेईस गेंद एक सौ सैंतीस रन दो तीन बार आउट हुए। मोइन अली ने पांच बार आउट करा। अच्छा मैचअप है क्विंटन डिकॉक और मोइन अली का। और यहाँ पे सैम करन ने लास्ट टाइम आउट करा था, ठीक है। आनेमान मलन का स्ट्रगल मोइन अली के सामने, छह गेंद तीन रन एक बार आउट में। लास्ट टाइम वो शॉट मारने गए थे डाउन the track mid wicket की तरफ, आउट हुए थे। एडन मार्करम वर्सेस लिविंगस्टन, चौबीस गेंद अट्ठाईस रन एक बार आउट हुए। रेसी वंडर डूसेन वर्सेस लिविंगस्टन, नौ गेंद नौ रन एक बार आउट हुए। और डेविड मिलर का स्ट्रगल मोइन के सामने, लिविंगस्टन के सामने है। Heinrich Klaasen versus Brydon Carse, Sam Curran, ठीक है। Common captain Joe Root Quinton de Kock, बड़ी लीग में इसको बनाना, बनाओ भाई साहब यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को, या फिर बना सकते हो आप जो रूट को। जॉनी बेयरस्टो का अच्छा स्टैट्स है, रेसी वंडर डूसेन अच्छे फॉर्म में। ये मैंने दोस्तों चेंज नहीं करा, ये आपको दिख रहा है पूरा ये ये लिस्ट, ये लास्ट फर्स्ट ओडीआई वाली ही है सेम, मैंने चेंज ही नहीं करा दोस्तों, मैं चेंज नहीं करता। मैं सीरीज से पहले एक बार जो सोच लेता हूँ दोस्तों वही मैं कंटिन्यू रखता हूँ पूरा। तो सोचो आप वहाँ पे जॉनी बेयरस्टो भी अच्छा स्टार्ट लिए, डुसेन दोस्तों स्पेशल थे वहाँ पे, एडन मार्करम का भी नाम था, जसन रॉय टोपली का भी नाम था, ठीक है। तो ये वही सेम रखूंगा मैं फिर से। बात करते हैं दोस्तों टीम की, कैप्टन है क्विंटन डिकॉक, फिर से दोस्तों मैं इनको कैप्टन रख रहा हूँ। अब वो बात है कि आप बैल मुझे मार वाली स्थिति हो जाएगी, आप सोच रहे होंगे कि यार पिछले मैच में भी डिकॉक नहीं चला, इस मैच में भी क्या गारंटी चल जाएगा, तो आप उनको फिर से कैप्टन बना रहे हो, फिर से गलती कर रहे हो। तो वो मेरा रिस्क है दोस्तों क्विंटन डिकॉक के ऊपर। मेरे को लग नहीं रहा कि टोपली को भी नहीं खिला रही टीम, विल्ली को लास्ट मैच में रेस्ट दिया था, खिला नहीं रही मतलब रेस्ट दिया है, ऐसा नहीं कि उनको नाराज़ है, ऐसा कुछ नहीं है, रेस्ट दिया गया उनको। तो बात वही है कि पिछले बार इंग्लैंड का पेस अटैक वीक लग रहा था तो डीकॉक एक बहुत बड़ी पारी खेल सकते थे, लेकिन गलत शॉट खेला, स्लो रन को पढ़ नहीं पाए। Bairstow important, Jason Roy important, Joe Root important, Markram important, Dussen important है यहाँ पे ले, ले रखा है मैंने। रॉय के बल्ले से दोस्तों रन बनने जरूरी है यहाँ पे। मैंने यहाँ पे केशव महाराजा को लिया, स्पिनिंग ट्रैक का थोड़ा सा आदिल राशिद को लिया हुआ है, ठीक है। अब देखो बड़ी लीग में करना है, बिल्कुल घबराना नहीं है आपने। आ, तो जॉनी बैरिस्टो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, जॉनी पे तो बहुत रन बनाए उन्होंने और लास्ट मैच में अच्छे फॉर्म में दिखे थे। डीकॉक दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर है, थोड़ा सा अच्छे से संभल के खेलना है इनको। जॉस बटलर का होम ग्राउंड है, यहाँ पे हमेशा अच्छा करता है। हेनरिच क्लासन का सिनेरियो वही रहेगा, टॉप ऑर्डर ड्रॉप करो साउथ अफ्रीका के एक दो प्लेयर और इनको ले लो, बड़ी पारी खेल सकते हैं, टॉप ऑर्डर नहीं चला तो। मिलर को भी लेना है तब क्लासन को लोगे तब टॉप ऑर्डर हटाओगे तो। डूसन इंपॉर्टेंट है, मार्करम दोस्तों एक अच्छे खासे खिलाड़ी हैं, दो रूट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। लिविंगस्टन का होम ग्राउंड है, अच्छा कर सकते हैं, गेंदबाजी में विकेट्स निकाल ही रहे हैं हाल ही के अंदर। जसन रॉय आने वाले उनको मैं लेके जा रहा हूँ। मिलर ग्रैंड लीग पिक है, मोइन अली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। मैं सैम करन के साथ जा रहा हूँ, बॉल फर्स्ट के अंदर, बॉल सेकंड में शायद मोइन अली ले लूँ मैं। चलते हैं प्रिटोरियस, बॉल फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो। नोकिया आपके ऊपर डिपेंड करेगा, बॉल फर्स्ट में तो बहुत इंपॉर्टेंट डेथ में आएंगे। शमशी दोनों पारे में आप ट्राई कर सकते हो, आ, इनके पास है दम स्किल्स है विकेट निकालने के। एंगडी भी दोनों पारे में इंपॉर्टेंट है, कर्स बॉल फर्स्ट में इंपॉर्टेंट, आदिल दोनों पारे में इंपॉर्टेंट है, टोपली दोनों में इंपॉर्टेंट खेलते हैं। तो केशव महाराजा मेरे हिसाब से दोनों पारे में अच्छा कर सकते हैं, पर केशव महाराजा के तीन या चार ओवर आप पावर प्ले में ले लो तो उसमें वो जसन रॉय वगैरह को चलता कर सकते हैं, जॉनी बैरिस्टो को। दम है इस बंदे में, लास्ट टाइम मेडन ओवर से स्टार्ट किया था इसने। और कोई भी फर्दर अपडेट्स है दे दूंगा टेलीग्राम के ऊपर, कैसे जुड़ना है link of the Telegram channel comment section पर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखते रहिए Stats Guruji. अगर आपको स्टैट्स चाहिए रिटर्न फॉर्मेट में तो जाइए प्ले स्टोर के ऊपर डाउनलोड करिए हमारा ऐप जिसका नाम है Stats Guruji, ठीक है, Stats Guruji. उसके ऊपर दोस्तों आपको सारे स्टैट्स मिल जाएंगे रिटर्न फॉर्मेट में। जय हिंद।